hello friends, आप सब कैसे हैं? मैं हूं ज्योत्सना। एक बार फिर से मेरे चैनल Jyotsna kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज मैं लेकर आई हूं बथुआ के परांठे। सर्दियों के मौसम में बथुए के परांठे खाने का शौक़ सभी को होता है। आज मैंने बहुत ही आसान विधि से बताया है कि बथुए के परांठे कैसे बनाते हैं। बहुत ही आसान से बनने वाली recipe है। उम्मीद करूँगी कि पसंद आएगी। Jyotsna kitchen में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। Recipe पसंद करने के बाद प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि आपको न्यू recipe के बारे में इन्फॉर्मेशन मिल सके। बथुआ के परांठे बनाने के लिए मैंने यहाँ पर आधा किलो बथुआ लिया है। इसे मैंने अच्छे से साफ़ करके धो लिया है। धोने के बाद मैंने यहाँ पर कुकर लिया है। कुकर में हम इस बथुए को डाल देंगे और मैंने इसको यहाँ बिल्कुल भी नहीं काटा है, डायरेक्टली ही कुकर में डाला है इसे। थोड़ा सा हम यहाँ पानी लेंगे, आधा कप के आसपास यहाँ पानी लेना है और पाँच मिनट के लिए इसकी सीटी लगाएंगे और ताकि अच्छे से गल जाए। चलिए ये देखिए हमारा ये बथुआ अच्छे से उबल चुका है, आप देख सकते हैं। चलिए अब हमें क्या करना है, मिक्सी का एक जार लेना है और मिक्सी के जार में इसे डाल देंगे और कम से कम एक मिनट के लिए हम मिक्सी को अच्छे से चलाएंगे ताकि ये अच्छा से इसका पेस्ट, फाइन पेस्ट तैयार हो जाए। मिक्सी में एक मिनट चलाने के बाद ये देखिए हमारा ये बथुआ अच्छे से ब्लेंड हो चुका है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ मैंने एक कटोरी भर के ये बथुआ ले लिया है और इसी कटोरी के नाप से मैंने यहाँ पे दो कटोरी गेहूं का आटा लिया है। इस बात का आप याद रखें। चलिए ये दो कटोरी मैंने यहाँ गेहूं का आटा ले लिया है। अब मैंने यहाँ पर एक चौथाई भाग अजवाइन लिया है, आधा चम्मच मैंने यहाँ नमक लिया है, एक चौथाई भाग मैंने यहाँ पर लाल मिर्च ली है, थोड़ी सी मैंने यहाँ पर हींग डाली है। एक बार इन्हें अच्छे से हम मिक्स करेंगे। बथुए के आटे को गूंदने के लिए हमें पानी की ज़रूरत नहीं है क्योंकि बथुए के अंदर ऑलरेडी ही पानी है। जब हमने इसे मिक्सी में पीसा था तब भी इसमें पानी काफ़ी सारा था, तो इसलिए हमें बिना पानी के ही इसे गूंदना है। अगर फिर भी आपको लगे कि आपका आटा बहुत टाइट है या नहीं गूंद रहा तो आप इसे थोड़ा सा पानी डाल सकते हैं। ये देखिए बिना पानी के ही मैंने इस आटे को गूंदा है। ठीक से हमें इस आटे को गूंदना है। ये देखिए हमारा ये आटा तैयार हो चुका है। चलिए अब हमें इसकी लोई लेनी है। या मैंने पराठे की साइज़ की जितनी बड़ी लोई ली है, थोड़ा सा हम सूखा आटा अप्लाई करेंगे और इसे बेलेंगे। ज़्यादा हमें नहीं बेलना है, थोड़ा सा ही हम इसे बेलेंगे। अब इसके बाद मैंने यहाँ पे एक चम्मच ऑयल का यूज़ किया है। आप किसी भी तरह के ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। और इसे मैंने ट्रायंगल शेप दी है इस पराठे को। आप चाहे तो ट्रायंगल के बजाय गोल भी बना सकते हैं। अब हमें इसे बेलना है। चलिए ये हमारा पराठा तैयार हो चुका है। अब तवा गर्म हो चुका है हमारा, इसे तवे पे रखेंगे और इसे हमें दोनों तरफ से अच्छे से सेकना है। गैस के फ्लेम को हमें मीडियम ही रखना है, मीडियम फ्लेम पर ही हम इसे सेकेंगे। आप किसी भी तरह की कुकिंग ऑयल का यूज़ कर सकते हैं जो आप अपने खाने में लेते हैं। मैंने यहाँ पे रिफाइंड ऑयल का यूज़ किया है। दोनों तरफ से इसे अच्छे से कुक करेंगे। ये देखिए हमारा पराठा तैयार हो चुका है, आप देख सकते हैं। इसी तरीके से बाकी बचे हुए पराठे भी हमें ऐसे ही करके बनाने हैं। मैंने यहाँ पे दूसरी लोई ली है, इसे भी थोड़ा सा सूखा आटा लिया है और इसे थोड़ा सा बेला है। इसके बाद इसमें फिर से मैंने थोड़ा सा रिफाइंड लगाया है और इसे ट्रायंगल शेप दी है।
आप चाहे तो आप इसको रेक्टेंगल या स्क्वायर किसी भी तरह की शेप से पराठा बना सकते हैं। चलिए इसे भी हमें इसी तरीके से सेकना है। या आप देख सकते हैं कि बथुए के पराठे को बनाना कितना ही आसान है। सर्दियों के मौसम में इन बथुए के परांठे को बनाया जाता है। यह काफ़ी गर्म भी होते हैं, इसलिए ये हेल्दी भी होते हैं। तो इस तरह के परांठे बनाना आप देख सकते हैं कितना ही आसान है। आप बथुए के रायते के अलावा बथुए से आप परांठे भी बना सकते हैं। ये देखिए, इसी तरीके से बाकी बचे हुए परांठे भी आप तैयार कर लीजिए। आप इन्हें ग्रीन चटनी, दही, अचार किसी के साथ भी खा सकते हैं और सच में ये बहुत ही healthy recipe है। और इन सर्दियों के मौसम में तो हमें ये बथुए पराठे ज़रूर खाने चाहिए। ये देखिए कितनी आसानी से बनने वाले ये पराठे हैं और इन्हें बनाने के लिए आपको बहुत ज़्यादा एफर्ट्स की ज़रूरत भी नहीं है। तो इन सर्दियों में इन्हें ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी आज की recipe पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। सब्सक्राइब का ये लाल बटन ज़रूर दबाइए, पूरी तरीके से फ्री है। Jyotsna kitchen में आपका स्वागत है। Thanks for watching.